सो, बच्चों आज के इस लेक्चर में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ chapter number ten, light reflection and refraction. तो बच्चों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले एक क्वेश्चन का आंसर करो, हमारे जीवन में लाइट की इंपॉर्टेंस क्या है? लाइट की इंपॉर्टेंस क्या है ये आप सभी को पता है, फिर भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ तो आप बोलोगे सर लाइट के बिना हम कुछ नहीं देख पाएंगे, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है लाइट, लाइट नहीं है तो अंधेरा है। भाई दो ही चीज़ें हैं, या तो लाइट है या अंधेरा है। तो लाइट का इतना इंपॉर्टेंस है कि अगर लाइट नहीं होगी तो बहुत ज़्यादा दिक्कत पड़ जाएगी हमें, हमारे लिए, ठीक है। देखने के लिए हमें लाइट की ज़रूरत पड़ती है, है ना। तो हम देख कैसे पाते हैं? देख हम ऐसे पाते हैं कि लाइट आती है, टकराती है ऑब्जेक्ट पे, रिफ्लेक्ट हो जाती है एंड वही जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो हमारी आईज में जाती है एंड हम आगे देख पाते हैं। इसके बारे में थोड़ा सा मैंने डिटेल में जो नेक्स्ट चैप्टर है human eye and the colourful world उसमें पढ़ाया हुआ है, तो अगर वो लेक्चर नहीं देखा, वन शॉट वीडियो लेक्चर है वो भी नहीं देखा है तो जाके देख लेना, इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो भी, ठीक है। तो लाइट की रे आई हमने देख लिया, अच्छी बात है। यहाँ पे हमारा इससे कोई मतलब था नहीं था, लेकिन एन सी ई आर टी में दिया था, अगर क्वेश्चन कभी आ जाता है। देखो मैंने अभी तक जितने भी क्वेश्चन देखे हैं ना, कभी कभार ऐसे आड़े टेढ़े क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, फिर कंफ्यूजन हो जाते हैं एंड मार्क्स लूज कर लेते हो आप। तो इसलिए ऐसी छोटी छोटी चीज़ें भी आपको पता होनी चाहिए। अब जैसे एक चीज़ ये है, ये भी आपको पता होनी चाहिए कि लाइट जो है, मैं आपको बता रहा हूँ, लाइट जो है स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करती है एंड रे की फॉर्म में, लाइट की हम बोलते हैं लाइट रे, रे की फॉर्म में ऐसे ट्रेवल करेगी, ठीक है भाई। एंड अगर कोई जो लाइट सोर्स है वो ऐसा स्फेरिकल है तो हर डायरेक्शन में लाइट को रिलीज करेगा। जैसे घर में बल्ब देख लो, बल्ब जहां से जुड़ा हुआ है बस उसी के बैक में लाइट नहीं जाती, बाकी हर डायरेक्शन में लाइट रिलीज करता है बल्ब, ठीक है। वो एक लाइट सोर्स है, ये होता है ना, तो ऐसा होता है। अब एग्जाम में क्वेश्चन क्या बन सकता है? क्वेश्चन ये बनेगा बच्चों, एक ऐसा फेनोमेनन बताओ जिसमें लाइट करती है बेंड। क्या करती है? बेंड कर रही है, ठीक है, बेंड करेगी भाई। तो आप बोलोगे कि सर refraction है, refraction में बेंड करेगी क्योंकि आपने पहले से पढ़ा हुआ है इसलिए आप कह सकते हो, ठीक है, मैं मानता हूं उसमें क्या है, बेंड करेगी। क्यों करेगी वो आप refraction में पढ़ोगे, लेकिन उससे पहले एक और चीज है, टर्म जो है वो आपको पता होना चाहिए, वो है डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट। क्या है? Diffraction of light. तो एग्जाम में क्वेश्चन ऐसे आ जाएगा, ये सीधा लाइन चेप देंगे। क्वेश्चन है ये, if an object object if an opaque object, मतलब लाइट के पाथ में एक ओपेक ऑब्जेक्ट को रख दे तो लाइट का पाथ हो जाएगा बिल्कुल स्मॉल, ठीक है। जब लाइट का पाथ बिल्कुल स्मॉल हुआ तो लाइट क्या करेगी, बेंड हो जाएगी, बेंड अराउंड हो जाएगी एंड स्ट्रेट पाथ में ट्रेवल नहीं करेगी, ठीक है। ये एक इफेक्ट है जिसे हम बोलते हैं डिफ्रैक्शन ऑफ लाइट, ठीक है बच्चों। बाकी थोड़ा सा यहाँ पे इन्होंने वेव थ्योरी ऑफ लाइट के बारे में भी बताया हुआ है एंड मॉडर्न क्वांटम थ्योरी के बारे में भी बोला हुआ है, बस शब्दों का इस्तेमाल किया हुआ है। वेव थ्योरी का मतलब क्या है, उसके अनुसार यह है कि लाइट क्या है, ऐसे वेव की फॉर्म में ट्रेवल करती है, ठीक है। एक पार्टिकल थ्योरी भी है। पार्टिकल थ्योरी तो ये है कि लाइट छोटे छोटे पार्टिकल से मिलकर बनी होती है एंड जब मूव करती है तो बिल्कुल स्ट्रेट लाइन में मूव करती है। ये जो पढ़ रहे हो ना आप स्ट्रेट लाइन वाला, ये रे की फॉर्म में, ये पार्टिकल के अंदर आ जाता है। बाकी क्वांटम थ्योरी ऑफ लाइट वो दूसरा टॉपिक है, बड़ी क्लास का है, अभी हमारा उससे कोई मतलब नहीं है। तो आगे बढ़ते हैं बच्चों, बात करते हैं रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट की। सबसे पहले देखते हैं रिफ्लेक्शन क्या होता है। ये चित्र देख रहे हो, इसमें हो क्या रहा है, लाइट की एक रे आ रही है। देखो लाइट की अनगिनत रे होती है, लेकिन क्या हमें सारी रे को पढ़ना जरूरी है? नहीं, एक या दो को ही पढ़ लो, उससे हमारा काम हो जाएगा। तो यहाँ पे एक रे की बात हो रही है, लाइट की एक रे आई, किसी एंगल से आई है। अब देखो आप खुद जानते हो ये कोई ना कोई एंगल से तो आई है, तो जिस एंगल से लाइट की रे आएगी उसी एंगल से टकरा जाएगी, टकरा गई। लेकिन मैं कैसे इंश्योर करूं सेम एंगल से गई है, तो करना क्या होगा, बीच में एक ऐसे लाइन खींच दो स्ट्रेट, जिसे बोलते हैं हम नॉर्मल, ठीक है। नॉर्मल खींच दिया, normal and ray of light जो आई है, अब जो लाइट की रे आई है उसे हम बोलते हैं इंसिडेंट रे। तो जो इंसिडेंट रे आई है उसके बीच में नॉर्मल के बीच में जो एंगल होता है बोलते हैं उसे एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होगा, अब रिफ्लेक्ट बैक हुई है लाइट, हम बोल रहे हैं कि सेम एंगल से लाइट रिफ्लेक्ट बैक होगी, तो उस एंगल को बोलते हैं एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। अब देखो ये ऐसा भी नहीं है कि ऐसे हवाबाजी में मैं बोल रहा हूं, ये बिल्कुल प्रैक्टिकली प्रूवन है, इसीलिए बताया जा रहा है आपको। तो इतना समझो, एग्जाम में आएगा अगर रिफ्लेक्शन तो ऐसे डायग्राम दे सकते हैं, पूछा जा सकता है कि ये किसका डायग्राम है, रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन या डिफ्लेक्शन का, तो आपको रिफ्लेक्शन का बताना है। लेकिन रिफ्लेक्शन के लिए कुछ कंडीशन है, वो समझो जरा। पहली कंडीशन है रिफ्लेक्शन के लिए, जैसा कि मैंने आपको बताया, जो एंगल ऑफ इंसिडेंस है, जिस एंगल से लाइट की रे आ रही है उसी एंगल से लाइट की रे टकरा के जाएगी, जो कि है एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन। तो हम ऐसे दिखाते हैं angle I equal to angle R, ठीक है, सही बात है। लेकिन सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि जो ऑब्जेक्ट है वो कैसा है, ओपेक तो नहीं है। एक तो होता है ओपेक, एक होता है ट्रांसपेरेंट और एक होता है ट्रांसल्यूसेंट। तो जो ऑब्जेक्ट होना चाहिए वो ट्रांसल्यूसेंट होना चाहिए। ट्रांसल्यूसेंट का मतलब क्या होगा कि उससे लाइट पास ही ना कर पाए, ठीक है। लाइट जब पास नहीं करेगी तभी वो रिफ्लेक्ट करेगी, अगर पास करने लगी तो लाइट फिर रिफ्रैक्ट करेगी और डिफ्रैक्ट करेगी, ठीक है। रिफ्लेक्शन, डिफ्रैक्शन, डिस्पर्जन ये तब होते हैं जब लाइट पास थ्रू करती है ऑब्जेक्ट से, वो आप बाद में पढ़ोगे, ठीक है। तो मेन कंडीशन क्या है, ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए, ट्रांसल्यूसेंट होना चाहिए, ठीक है। तो पहली चीज आपको ये समझ में आई, ये लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन बस यही कहता है कि जिस एंगल से लाइट आ रही है उसी एंगल से वापस जाएगी एंड दोनों के एंगल को हम इक्वल रखते हैं। दूसरी चीज ये कही गई है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन में कि सुनो, लाइट आ रही है, ठीक है, अच्छी बात है। अब देखो, लेकिन ये सारे काम क्या होंगे, ये होंगे एक ही सरफेस पे। जैसे कि एक ही सरफेस पे इंसिडेंस रे आई, सेम सरफेस पे टकरा के इंसिडेंट रे चलेगी। ऑब्वियसली बात है, कॉमन सेंस है, ऐसा तो हो गई, तभी तो रिफ्लेक्शन हो रहा है। एंड जो नॉर्मल भी आप खींचोगे, नॉर्मल ड्रॉ करोगे, वो इंसिडेंट जो रे है एंड रिफ्लेक्टेड रे है उसके बीच में खींचोगे, एंड जो ऑब्जेक्ट है उसके सरफेस पे खींचोगे सेम पॉइंट पे। देखो आप देख सकते हो तीनों क्या है, सेम पॉइंट पे बन रहे हैं। ये है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, इंपॉर्टेंट था, समझ आ गया होगा। देखो मैं काफी थोड़ा स्लो पेस में पढ़ा रहा हूं ताकि आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर हो, अगर फर्स्ट टाइम भी आप पढ़ रहे हो ये टॉपिक तो। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं मिरर्स की, फिर हम बात करेंगे स्फेरिकल मिरर की। मिरर क्या होता है आप सभी जानते हैं, वो तो मुझे बताने की भी जरूरत नहीं होगी, बचपन से देखते आए हो, ठीक है। दो टाइप के मिरर है, एक मिरर होता है प्लेन मिरर, दूसरा होता है स्फेरिकल मिरर। प्लेन मिरर क्या होता है बच्चों, ये देखो ऐसा है, प्लेन मिरर बिल्कुल स्ट्रेट होता है, प्लेन होता है, सही बात है, इसीलिए तो हम प्लेन मिरर बोल रहे हैं। एंड इसमें जो लाइट अगर सीधे एंगल से आएगी तो सीधे एंगल से, वही है जो पिछले में आपने डायग्राम देखा ना, ये ये प्लेन मिरर का हो सकता है, ठीक है।
तो ऐसा होता है। अब होता क्या है, प्लेन मिरर पे जो इमेज बनती है वो इक्वल साइज की बनती है, ठीक है। जैसे कि ए का अगर साइज ये है तो बी का जो इमेज बन रही है ए डैश उसका भी साइज सेम होगा, लेकिन बस फर्क क्या होगा कि इन्वर्टेड होगी। इन्वर्टेड का मतलब ये है रिवर्स्ड होगी, मतलब ऐसा है कि आप मिरर के सामने खड़े हो जाओ, जो आपका रियल में राइट होगा ना एंड जो इमेज बन रही है मिरर के अंदर वो क्या हो जाएगा लेफ्ट, एंड जो इमेज के अंदर लेफ्ट है वो आपका राइट होगा, ठीक है। ये होता है, मतलब इमेज के अंदर जो लेफ्ट होगा वो आपका राइट होगा। इतनी चीज क्लियर हुई आपको। ये प्लेन मिरर है, एग्जाम में कभी कभार प्लेन मिरर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं, पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम चर्चा कर लेते हैं स्फेरिकल मिरर की। ये है एक स्फेयर, दिल पे मत ले लेना, अच्छी ड्राइंग नहीं है तो। ये एक स्फेयर, स्फेयर आपने पढ़ा है, बॉल देखिए, बॉल, क्रिकेट बॉल वगैरह, तो वो क्या स्फेरिकल फॉर्म में होती है। ऑल्दो ये सर्कल है लेकिन इमेजिन करो ये एक स्फेयर है। स्फेयर है तो स्फेयर का कुछ सेंटर होगा, सही बात है, अच्छी बात है, स्फेयर का सेंटर होगा। तो स्फेयर के सेंटर को की डिस्टेंस को अगर हम नापें तो वो रेडियस होगा, ठीक है। तो मिरर्स के केस में आप उसे बोलते हो रेडियस ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हैं हम? Radius of curvature. Radius of curvature इतना समझ में आया, अच्छी बात है, ठीक है। डिस्टेंस को रेडियस ऑफ कर्वेचर हम बोलेंगे। अब देखो इसके दो सरफेस है, एक आउटर सरफेस है, एक इनर सरफेस है। अगर इनर सरफेस पे रिफ्लेक्शन हो रहा है वो हो जाएगा कॉन्केव मिरर, आउटर सरफेस पे रिफ्लेक्शन हो रहा है वो हो जाएगा कॉन्वेक्स मिरर, ठीक है। इतनी चीज समझ आई convex mirror and concave mirror के बारे में। चलो अब थोड़ा सा मैं आपको दो चार चीजें बता दूं सेंटर वगैरह। अब देखो ये इतना बड़ा स्फेयर है, पूरे स्फेयर के बारे में पढ़ना जरूरी है नहीं है, तो क्या करो काट दो। छोटा सा हिस्सा लिया, कॉर्ड करी हमने, कॉर्ड खींची, एंड ये जो हिस्सा है इसी को आप पढ़ते हो एंड इसी के ऊपर रे डायग्राम वगैरह ड्रॉ किए जाते हैं। तो बच्चों होता क्या है, ये छोटा सा हिस्सा है, मान लो इसको ए मान लिया तो बी, बुक में देखोगे ना कई जगह ए बी भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे मैं आपको कुछ नाम बता रहा हूँ, कुछ टर्म्स वगैरह बता रहा हूँ जो आपने पहले से पढ़ी होंगी, नहीं पढ़ी तो आप पढ़ लो। लेकिन बच्चों मैं बस आपको बता रहा हूँ, लिखना खुद है। देखो ये जो स्फेयर का पार्ट है, अब मैं इसे बोल रहा हूँ जैसे कि ये है क्या, कॉन्केव मिरर है, तो इसके सेंटर से एक लाइन जाती है, उसे हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। क्या बोलते हैं? Principal axis. And अब ये देखो मिरर है, मिरर के बीच में सेंटर में लाइन क्रॉस कर रही है तो एक क्रॉस यहाँ पे क्रॉस होगी, इस पॉइंट को हम बोलेंगे क्या, पोल। क्या बोलेंगे? पोल, ठीक है। अब क्योंकि ये जो मिरर है ये एक स्फेयर का पार्ट है तो इसका कुछ सेंटर होगा, उसे हम बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हैं? Centre of curvature. And distance between centre of curvature and pole is known as radius of curvature. क्या बोलते हैं उसे हम? Radius of curvature. देखो ये एक ही बार मैं आपको बता रहा हूँ, फिर तो मैं आपको बस बताता जाऊंगा एडवांस चीजें, अभी अच्छे से समझ लो। तो उसे हम क्या बोलेंगे? Radius of curvature, distance between pole and centre of curvature, सही है। अब उस रेडियस ऑफ कर्वेचर का भी आधा कर लो तो वो बन जाता है हमारा फोकस। क्या बन जाता है? फोकस बन जाता है। एंड इसे फोकल पॉइंट भी बोला जाता है, ठीक है। फोकस का समझ में आया। अब देखो क्योंकि फोकस रेडियस ऑफ कर्वेचर का आधा है तो मैं ऐसे लिख सकता हूं two F equal to R, बात वही हो जाएगी ना, दो को इधर ले जाओ तो आर बाई टू हो जाएगा, समझ रहे हो। तो ये इतना हो गया, आपको रेडियस समझ में आया, प्रिंसिपल एक्सिस समझ में आया, centre of curvature, then pole, ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। क्लियर है। Concave mirror and convex mirror में मैंने आपको बेसिक डिफरेंस बता दिया है। अगर रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की ओर है तो वो है कॉन्केव, बाहर की ओर है रिफ्लेक्टिंग सरफेस तो वो बन जाएगा कॉन्वेक्स मिरर। नेक्स्ट अब हम बात करते हैं image formation by spherical mirror. सबसे पहले आप पढ़ोगे image formation by concave mirror. ये कुछ छह केसेस हैं जो आपको पढ़ने हैं एंड ये टेबल याद रखना, एग्जाम में फिल इन the blanks में सीधे सीधे टेबल पूछ ली जा सकती है। होगा क्या, आपको ये टेबल दे देंगे एंड फिल करना होगा आपको, बस यही फाइव मार्क्स में आ जाएगी, तो इसलिए इंपॉर्टेंट है। ये टेबल आपको आसानी से समझ में आ जाएगी जब आपको रे डायग्राम बनाना आएगा। तो चलो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले देखा जाए थोड़ा कि रे डायग्राम रिप्रेजेंटेशन कैसे करनी है, तो दो तीन चीजें हैं जो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। मैंने जैसा कि आपको बताया रे आ रही है तो वो स्ट्रेट लाइन में आएगी, तो यहाँ पे कुछ ना रूल्स वगैरह है, दो रूल है उसी के, फिर बाकी के दो तीन और चार रूल जो है वो उसी के उल्टे हैं। पहला रूल ये कहता है अगर लाइट की रे स्ट्रेट आ रही है बिल्कुल and parallel to the principal axis, ये प्रिंसिपल एक्सिस है, प्रिंसिपल एक्सिस के अगर लाइट की रे पैरेलल आ रही है तो वो रिफ्लेक्ट बैक होगी कहां से, फोकस से, टकराने के बाद कहां से गुजरेगी, फोकस से, ठीक है। तो इसका उल्टा क्या हो गया, इसका उल्टा ये हो गया अगर लाइट की रे फोकस से गुजर रही है तो वो टकराने के बाद कैसे चले जाएगी, पैरेलल चले जाएगी, ठीक है। इसका ये उल्टा हो गया। दूसरा ये है कि अगर लाइट की रे पोल से टकराती है तो जिस एंगल से आई है उसी एंगल से चली जाएगी। क्लियर बात है भैया, आई पोल पे टकराई और चली गई। हाँ ये मत भूलना, ये बिल्कुल नहीं भूलना है, angle I equal to angle R, इसी हिसाब से आप रे डायग्राम भी बनाओगे अगर आगे की मैं बात कर रहा हूँ, अगर आगे पूछा जाता है तो सेकंड टर्म वगैरह की, अभी तो पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। एंड अगर आप डिटेल में बना रहे हो तो ये थोड़ी सी फॉर्मेलिटी कर लेना। फॉर्मेलिटी ये करनी है कि जब ऐसे आपने रे डायग्राम बनाया, फोकस से गुजार दिया, तो ऐसे एक ना सेंटर से होकर गुजरेगा क्या, नॉर्मल, नॉर्मल जो बनता है वो सेंटर से होकर गुजरेगा, तो सेंटर से ऐसे नॉर्मल गुजारा, angle I equal to angle R proof कर दिया, जिससे हंड्रेड परसेंट आपका डायग्राम सही बने, ठीक है। तो ये रूल नहीं भूलने। बाकी ये देखो, ये है कॉन्केव के लिए, कॉन्वेक्स के लिए, बाहर की ओर आई टकराई ऐसे चलेगी। अब देखो क्रॉस तो नहीं करेगी, ठीक है, लाइट के लिए पार तो नहीं हो जाएगी, तो ऐसे चले जाएगी। फिर कैसे बनाएंगे, फिर हम बनाएंगे, हम इमेजिनरी बनाएंगे, हमें पता है फोकस अंदर होगा एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर अंदर होगा, तो हम क्या करेंगे, ऐसे ये हमने नॉर्मल ड्रॉ कर दिया एंड फिर उसी के हिसाब से हमने ऐसे रिफ्लेक्ट बैक कर दी लाइट को, ठीक है। एंड फोकस पे हमने दिखा दिया कि हाँ देखो फोकस अगर सच में क्रॉस करती तो फोकस पे बनती, जैसे कि कॉन्केव में होता है, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं इमेज फॉर्मेशन। छह जो केसेस है वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप एक काम करना, बुक उठाना, मैं डायग्राम के थ्रू आपको केसेस बताऊंगा। पहला केस क्या है, पहला केस है कि जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे हो। अब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे तो भाई बहुत दूर होगा, है ना, हमें पता नहीं उसका साइज कितना है, क्या है क्या नहीं है, हम मान के चलते हैं उसका साइज काफी है, काफी बड़ा है ऑब्जेक्ट का, ठीक है। तो ऐसे हम दिखाते हैं, ऊपर ये हो गया, नीचे भी, भी हो गया।
ठीक है। लाइट की रेस छोड़ी उसने तो भाई ऊपर नीचे दोनों डायरेक्शन में छोड़ेगा, यहां से आई यहां से आई। अब देखो खुद टकरा के फोकस से क्रॉस हो रही है, जहां पे पॉइंट क्रॉस, जहां पे लाइट की रेस क्रॉस करती है वहीं पे हमारी क्या बनती है, इमेज। तो कॉन्वेक्स मिरर में कैसे बनेगी वो मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पे इमेज कहाँ बन रही है, यहाँ पे बन रही है इमेज फोकस पे, ठीक है। अब डायग्राम देख के ही आपको समझ में आ जाएगा कि प्रॉपर्टीज क्या है। पहली बात position of image, sorry position of object at infinity. दूसरी बात position of image at focus, at focus, ठीक है, एट फोकस। Then अब हम बात करते हैं नेचर एंड साइज की। तो नेचर की अगर मैं बात करूं, क्योंकि ऊपर नहीं बन रही है, देखो अगर लाइट की रेस ये सॉरी ऑब्जेक्ट जो है ऊपर बन रहा है, इमेज ऊपर, ऑब्जेक्ट भी ऊपर है एंड इमेज भी ऊपर है, तो हम क्या बोलते हैं, जो इमेज है वो इरेक्ट है, ठीक है। ये ऐसा समझो ना, ये अगर ऊपर है तो इरेक्ट है, नीचे है तो इन्वर्टेड है, ठीक है। तो ये इरेक्ट हो गया। अब देखो क्योंकि इमेज फोकस पे बन रही है, ना ही ऊपर ना ही नीचे, तो हम कहते हैं कि चलो हम बोल देते हैं नीचे ही बन रही है, मान के चलते हैं नीचे ही बन रही है, क्योंकि इसके बाद नीचे ही बनेगी इमेज। तो हम क्या कहते हैं कि जो इमेज है वो एट फोकस है, रियल है, ऑब्वियस सी बात है, एक्चुअल में क्रॉस कर रही है लाइट की रेस, तो रियल इमेज बन रही है, ठीक है, रियल इमेज बन रही है, डिमिनिश्ड साइज है, डिमिनिश्ड यानी कि बहुत छोटा पॉइंट साइज है, साइज पॉइंट साइज है, ठीक है। तो ये केस वन हो गया आपका। मैच करते जाओ उस टेबल से। अगले केस की अगर मैं बात करूं, अगले केस में क्या है, अब क्रोनोलॉजी समझो। पहले ऑब्जेक्ट था बहुत दूर, फिर आया थोड़ा सा पास, थोड़ा सा पास आके कहाँ आया, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे भाई, ठीक है। तो ऐसे एक लाइट की रे गुजरी भाई, आपको पता है पैरेलल है तो फोकस से गुजरेगी। अब यहाँ पे पोल से भी गुजार सकते थे, और लेकिन पोल से पहले तो सेंटर आ रहा है, सेंटर से पास में से गुजार दो। एंड क्योंकि सेंटर ऑफ कर्वेचर से लाइट की रे आ रही है, एंगल क्या नाइंटी डिग्री बनेगा, मतलब अगर ऐसे है ना, ये सेंटर है, सेंटर से कोई भी चीज गुजरेगी भाई, सर्कल के लिए सेंटर ऐसे करो ऐसे करो सब बराबर होंगे, ठीक है, उस उस हिसाब से समझो। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से अगर कोई लाइट की रे पास करती है तो सेम एंगल से वापस मुड़ जाती है, यानी कि जिस एंगल से आई उसी एंगल से चले गई, ठीक है, इस एंगल से आई उसी एंगल से वापस चलेगी, ठीक है भाई। अब हुआ क्या, क्योंकि यहाँ पे लाइट की रे ऐसे गई, यहाँ पे ऐसे गई, तो यहाँ पे हो गई क्रॉस, ठीक है, कट गई। एंड यहाँ पे क्या बनी है, इमेज बनी। इमेज बनी तो इमेज को हम कैसे डिफाइन करेंगे, हम बोलेंगे कि size of image is shorter than object, ठीक है, स्मॉल साइज है, या डिमिनिश्ड बोल देंगे, इसके क्या बोल देंगे, डिमिनिश्ड। इसमें हाईली डिमिनिश्ड बोला था, इसमें सिर्फ डिमिनिश्ड बोलेंगे। डिमिनिश्ड है, क्या है, रियल है इमेज, इन्वर्टेड है, इन्वर्टेड है ना, देख लो प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे इन्वर्टेड है, ठीक है, ये नेचर होगा। समझ में आया? सेकंड केस, थर्ड केस में देख लो जल्दी से बताओ। अब देखो, अब ऑब्जेक्ट आ गया थोड़ा और पास, और पास आके कहाँ आएगा, वो सेंटर पे बैठ जाएगा। सेंटर पे बैठा तो ऐसे गई ऐसे गई, ऐसे फोकस से गुजारी तो ऐसे हुई। घुमा फिरा के कहने का मतलब ये है, लाइट की रे जब लाइट की रे क्रॉस करी तो क्रॉस करके इमेज कहाँ बनी, सेंटर के नीचे ही। तो सेंटर ऑफ कर्वेचर में क्या होता है, अगर ऑब्जेक्ट सेंटर पे है तो इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगी, रियल होगी, सेम साइज की होगी होगी ऑब्जेक्ट के जितनी, ठीक है, एंड इन्वर्टेड होगी, इन्वर्टेड है ना, ये होता है।
ऑब्जेक्ट को और पास कर दिया, पास करा, आप देखो सेंटर ऑफ कर्वेचर के बाद आता है फोकस, लेकिन फोकस पे नहीं पहुंचा, वो पहुंचा centre of curvature and focus के बीच में, ठीक है। तो centre of curvature and focus के बीच में पहुंचा तो ऑब्जेक्ट का थोड़ा साइज छोटा हो जाएगा एज कंपेयर टू ये जो है हमारा मिरर, ठीक है, ठीक, क्योंकि हमें रे डायग्राम भी तो बनाना है। तो छोटा साइज है ऑब्जेक्ट का, लाइट की रे ऐसे पैरेलल गई, फोकस से गई, ऐसे एक करी तो कहा सेंटर से पास हो गई, ठीक है। एंड क्योंकि आप सभी को पता है कि जब सेंटर से लाइट की रे पास करती है तो सेम सेम एंगल से चली भी जाती है वापस। बस यही हुआ, क्रॉस करके कहा इमेज कहाँ बन रही है, इमेज बन रही है सेंटर के पीछे। अब देखो एक ट्रेंड आप खुद समझो, पहले ऑब्जेक्ट जब इन्फिनिटी पे था तो इमेज कहाँ बन रही थी, फोकस पे, जैसे ही थोड़ा पास आया तो इमेज क्या है फोकस से पीछे शिफ्ट हो गई, बैक, फिर और पास आया तो और बैक और पीछे शिफ्ट हो गई, ठीक है, सेंटर पे, फिर और पास आया ऑब्जेक्ट मिरर के तो इमेज और पीछे शिफ्ट हो रही है। अब एक केस है जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होगा तो इमेज कहाँ बनेगी, इन्फिनिटी पे, क्योंकि यहाँ पे क्या है ना, तो एक ऐसे ऐसे थोड़ा सा मिलना हो जाएगा, इन्फिनिटी पे जाके मिलेगी। जब कोई भी चीज इन्फिनिटी पे मिलेगी तो आप सभी को पता है उसका साइज बहुत ज्यादा बड़ा होगा, है ना। सिक्स्थ जो केस है वो है ऐसा, उसमें एक एक लौता केस कॉन्केव मिरर में जहां पे इमेज क्या बनेगी, वर, आ, क्या बनेगी, वर्चुअल बनेगी एंड इरेक्ट बनेगी। देखो खुद ऑब्जेक्ट आ गया और पास, अब देखो मिरर में तो घुसा नहीं सकते, तो फोकस एंड पोल के बीच में है, फोकस एंड पोल के बीच में तो आप खुद देखो यहाँ पे बहुत पास है तो यहाँ पे पोल से गुजार दी, यहाँ सेंटर ऑफ कर्वेचर से, तो एक्चुअली में तो मीट करने नहीं वाली भाई, ये देखो एंगल ही बिल्कुल ऐसे बन रहे हैं, दोनों की डायरेक्शन ही बहुत दूर हो रही है। तो हमने बोला कि चलो हम एक काम करते हैं, ऐसे वर्चुअली मिला लेते हैं। तो वर्चुअली ऐसे मिलाया तो देखा जो मिरर है उसके बैक साइड में इमेज बनेगी, रियल होगी, रियल नहीं होगी सॉरी, वर्चुअल होगी, इरेक्ट होगी, एंड जो इमेज का साइज होगा वो ऑब्जेक्ट से ज्यादा होगा, ठीक है, समझ आया। तो ये है image formation by concave mirror. अब जरा आगे बढ़ते हैं, यूजेस देख लेते हैं कॉन्केव मिरर के। तो देखो यूजेस क्या है, आप खुद देख रहे हो इसमें इमेज का जो साइज है वो बड़ा होता जा रहा है, तो इसीलिए टॉर्चेज वगैरह में इनका इस्तेमाल किया जाता है, सर्च लाइट में इनका इस्तेमाल किया जाता है, जो व्हीकल की हेडलाइट होती है उनमें इस्तेमाल उनमें इसका इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि लाइट की रे ऐसे बहुत ज़्यादा डाइवर्सिफाई हो जाती है, ठीक है। पैरेलल बीम ऑफ लाइट भी आपको देखने को मिल जाती है इसमें, ये भी होता है, ठीक है। डाइवर्सिफाई भी आपको वो दिख जाएगा, लेकिन फिर वो केस हो गया ना, ये सिक्स्थ केस, ये वाला आपको केस देखना पड़ेगा, ये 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 खैर छोड़ो इसको, ठीक है। लार्जर इमेज देखने को मिल जाती है इसमें। जो शेविंग मिरर्स होते हैं वो क्या होते हैं, कॉन्केव मिरर ही होते हैं। डेंटिस्ट भी इसका इस्तेमाल करते हैं क्योंकि इमेज का जो साइज है वो हमें काफ़ी बड़ा देखने को मिलता है, ठीक है। एंड कई बार आपको जो सोलर फर्नेस वगैरह में जो मिरर आपको देखने को मिलता है वो भी कॉन्केव मिरर होता है। तो ये कॉन्केव मिरर के थे यूजेस। अब image formation by convex mirror, दो ही केसेस पढ़ने हैं जो आपके एन सी ई आर टी में है, इवन क्लास इलेवंथ वाले भी दो ही केसेस पढ़ते हैं। पहले केस में क्या है, ऑब्जेक्ट है इन्फिनिटी पे आया टकराया आया टकराया, एक्चुअली में लाइट की रे तो नहीं मिलने वाली, तो हमने मिला दी कहा फोकस पे, पहले केस में ये हो रहा है। दूसरे केस में क्या है, ऑब्जेक्ट, इसमें ये नहीं बताया कि कहां पर है, बस ये कह दिया कि है तुम्हारा ऑब्जेक्ट खड़ा हुआ है। अब हम कैसे बोले कि कहाँ है डिस्टेंस, देखो पिछले केस में क्या था कि ऑब्जेक्ट इनसाइड the mirror की तरफ पड़ रहा था, तो मैं कह सकता था सेंटर ऑफ कर्वेचर के पास है, दूर है, लेकिन भाई ये तो जो ऑब्जेक्ट है मिरर के बाहर ही है, मुझे कैसे पता कहाँ पर है, मतलब डायरेक्शन की अगर मैं बात करूँ मिरर की डायरेक्शन में तो है नहीं, है ना।
तो यहाँ पे रख दिया ऑब्जेक्ट, सेम रूल वही लगेंगे, लेकिन रूल वही लगेंगे कि पहले केस में एक लाइट आई पैरेलल, पैरेलल आएगी तो आप सभी को होता है वो क्रॉस करेगी फोकस से। दूसरे केस में लाइट ऐसे गुजारी कि वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती, तो ऐसा कर दिया, ठीक है। तो एक्चुअली में यहाँ लाइट इमेज कहाँ बन रही है, यहाँ पे इमेज बन रही है बिटवीन फोकस एंड पोल के बीच में। छोटा साइज है इमेज का, ये है बस, एंड ये रहा बस, खत्म। कॉन्वेक्स मिरर से जैसे इमेज बनते खत्म, बस इतना ही है। अब देखो कुछ चीज़ें जो मैं आपको बता दूं, नेचर ऑफ इमेज, ठीक है सही बात है। जो डिस्टेंस होती है किसकी, ऑब्जेक्ट की, उसे हम यू से दिखाते हैं, स्मॉल you, and जो डिस्टेंस होती है इमेज की उसे हम स्मॉल we से दिखाते हैं। किससे दिखाते हैं, वी से दिखाते हैं। एंड जब आप न्यूमेरिकल करोगे तो याद रखना हमेशा यू को क्या लोगे, नेगेटिव लोगे, चाहे कोई सा भी मिरर हो, यू हमेशा नेगेटिव होगा, we depend करेगा वो पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा, ये याद रखना है आपको। तो uses of convex mirror commonly used as rear view, ठीक है, व्हीकल में रियर व्यू, जो रियर व्यू होता है उसको देखने के लिए रियर व्यू मिरर जो होता है वो कौन सा होता है, कॉन्वेक्स मिरर ही होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें। फायदा क्या होता है, ऑलवेज जो हमेशा सीधी इमेज मिलेगी करेक्ट, एंड डिमिनिश्ड साइज मिलेगा, जिससे हमारा जो फील्ड ऑफ व्यू है वो बढ़ जाएगी, ठीक है। अब साइन कन्वेंशन क्या है ये जरा देख लेते हैं। साइन कन्वेंशन का मतलब यही है कि साइन क्या ये यूज करोगे आप। सबसे तो सबसे पहली चीज़ क्या है, देखो जब भी आप ऑब्जेक्ट प्लेस करोगे हमेशा left side of the mirror करोगे, यानी कि ये है, ठीक है, ये राइट होगी, ये लेफ्ट होगी, तो लेफ्ट साइड में हमेशा आपको क्या है, जो ऑब्जेक्ट है उसे प्लेस करना है। एंड इसीलिए यू हमेशा क्या होता है, नेगेटिव होता है। ये आपने देखा है ना ग्राफ में, ये नेगेटिव होता है, ये पॉजिटिव होता है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी होगी। नीचे भी नेगेटिव होता है, पढ़ी है ना सारी चीज़ें, नहीं पढ़ी तो कोई बात नहीं, वही चीज़ें है ग्राफ के X axis and Y axis के हिसाब से बता रहे हैं। जितनी भी डिस्टेंस आप मेजर करोगे वो प्रिंसिपल एक्सिस के हिसाब से मेजर की जाएंगी, ठीक है, from the pole of the mirror, यानी कि ऐसे है तो आप डिस्टेंस का यहाँ से इस डायरेक्शन में मेजर करोगे, ठीक है, इस डायरेक्शन में हमेशा मेजर करोगे। तो कहने का मतलब यह है कि यू इसीलिए हमेशा नेगेटिव आएगा पहली बात, क्योंकि लेफ्ट साइड में है, मेजर भी हम कहाँ करते हैं, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस से सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ को। अब देखो जैसे कि नॉर्मल होता है, नॉर्मल केसेस में क्या होता है, ऊपर होगा पॉजिटिव, नीचे होगा नेगेटिव, तो यहाँ पे भी वही चीज होगी। क्या है, the distance measured perpendicular and above the principal axis are taken positive. Principal axis के ऊपर है तो पॉजिटिव है, नीचे है तो नेगेटिव है। ये सिंपल सी साइन कन्वेंशन है जो कि इंपॉर्टेंट है आपके लिए। And mirror formula and magnification की अगर बात कर ले, ये जो मैंने आपको बताया ना ये है, बस ऐसे बताया हुआ इन लोगों ने, ठीक है। मिरर फार्मूला क्या होता है, मिरर फार्मूला कुछ नहीं है, ये focus, image distance and object distance को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। ये मिरर फार्मूला है। वी क्या है, इमेज डिस्टेंस, you क्या है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, एफ क्या है, फोकस है। इसका इस्तेमाल करके आप आगे न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे, ठीक है। तो मैंने ये जो है ना साइन कन्वेंशन का इस्तेमाल करना है, जब भी सॉल्व करोगे साइन लगा के करना है, प्लस है तो प्लस दिखाओगे, माइनस है तो माइनस दिखाओगे। यू हमेशा माइनस हो जाएगा, ठीक है, कुछ केसेस में प्लस भी होगा, खैर मैं उसकी बात नहीं कर रहा, हमेशा माइनस होगा, ठीक है। You minus है, वी आपका प्लस भी होगा माइनस भी होगा। तो किस केस में प्लस आ रहा है, किस केस में माइनस आ रहा है। We plus कब आएगा, जब हमारी इमेज कहाँ बन रही है, इस राइट साइड को बन रही है, ठीक है।
ठीक है, राइट साइड को बन रही है। एंड अगर नीचे है तो नीचे में तो खैर हाइट आ जाती है यहाँ पे, height of object and height of image. अगर नीचे तो पॉजिटिव, ऊपर है तो सॉरी नीचे तो नेगेटिव, ऊपर है तो पॉजिटिव, ठीक है। मैग्निफिकेशन की बात कर लेते हैं। मैग्निफिकेशन क्या है? बेसिकली मैग्निफिकेशन से हमें पता चलता है कि जो इमेज है कितनी मैग्नीफाइड यानी कि कितनी बड़ी हो रही है ऑब्जेक्ट के कंपैरिजन में, वो मैग्निफिकेशन होता है। फॉर्मूला सिंपल सा है, height of image upon height of object, H dash upon H, plus minus आप सभी को लेना होगा, कैसे है वो आपको बता दिया गया है, ठीक है। इसका एक और फॉर्मूला है वो है माइनस we upon you. यहाँ माइनस लगा हुआ है लेकिन आपको देख के माइनस प्लस लगाना है, कैसे लगाना है वो आप सभी को पता है। नेक्स्ट फिर बात करते हैं refraction ऑफ लाइट की। refraction में क्या होता है, लाइट अब पास कर रही है, जैसा कि आप देख सकते हो लाइट पास थ्रू कर रही है ऑब्जेक्ट में से। तो जब लाइट पास थ्रू करती है तो लाइट बेंड करेगी, क्या करेगी, बेंड करेगी। आप सभी ने अपेरेंट डेप्थ ये टर्म सुनी होगी। अपेरेंट डेप्थ क्या होती है, जैसे कि ये है एक ग्लास है, ट्रांसपेरेंट ग्लास, उसमें आपने रखी क्या, एक पेंसिल रख दी, तो पेंसिल की जो एक्चुअल डेप्थ है, ठीक है, एंड जो आपको दिख रही है वो कुछ अलग होगी। वो जो आपको दिख रही होती है डेप्थ या डिस्टेंस होती है वो अपेरेंट डिस्टेंस होती है। क्लियर बात है? रूल सिंपल से दोनों जगह लगेंगे भाई। नॉर्मल अब यहाँ पे पूरा अंदर बाहर हो जाएगा, नॉर्मल जो खींचेगा वो अंदर बाहर होगा, इंसिडेंट रे आएगी एंड रिफ्रैक्ट होगी। इस बार रिफ्रैक्ट का मतलब पास थ्रू होगी। क्लियर बात है? पास थ्रू होगी क्या, इंसिडेंट रे। जब पास थ्रू होगी तो उसे हम रिफ्रैक्टेड रे बोलते हैं। रूल वही है, angle of incidence equal to angle of refraction रहेगा। क्या, angle of incidence equal to angle of refraction. यहाँ पे हम दो चीजें आती है, एक आ जाता है मीडियम वन, दूसरा आ जाता है medium two. Medium one and medium two, obvious सी बात है, एक मीडियम से दूसरे मीडियम में ट्रेवल कर रही है तभी लाइट बेंड कर रही है। अब क्यों हो रहा है ऐसा, समझो जरा। आप पढ़ोगे ये मेन चीज क्या, आप मेन चीज ये पढ़ोगे रिफ्लेक्टिव इंडेक्स में ऐसा होता क्यों है। अभी रूल समझो जरा, दो चीजें हैं। मीडियम वन, अगर मीडियम वन जो है अगर उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या है, कम है, लेस है, एंड मीडियम टू का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है ज्यादा, ठीक है। तो यहाँ पे अब जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ज्यादा होता है वहां पे स्पीड ऑफ लाइट थोड़ी स्लो हो जाती है। स्लो होने की वजह से क्या होता है, एक्चुअली में जो लाइट है वो बेंड करने लगती है, ठीक है। यहाँ पे एक स्पेशल टर्म वगैरह है, या इन्होंने देखो बता रखा है यहाँ पे, optically dense and optically rarer, ठीक है। ऑप्टिकल बेसिकली लाइट के लिए हम यूज करते हैं, ऑप्टिकल डेंसिटी एक टर्म इस्तेमाल होती है, ठीक है। तो ये है सिंपल सा रूल है, अगर लाइट रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की ओर जाएगी, ये रूल है, ये याद करना, रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की ओर जाएगी तो लाइट कहाँ टूवर्ड्स the normal move करेगी, क्या, टूवर्ड्स the normal, ठीक है। And denser medium to rarer medium जा रही है तो light away from the normal move करेगी, कहाँ, अवे फ्रॉम the normal. ये दो चीजें याद रख लो। अगर लाइट रेयरर मीडियम से डेंसर मीडियम की तरफ जा रही है तो towards the normal, and denser से रेयरर मीडियम की तरफ तो away from the normal move करेगी। ये अगर आपको समझ आ गया तो आप refraction के डायग्राम आसानी से बना लोगे और समझ भी लोगे।
जैसे कि इस डायग्राम में हो क्या रहा है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे देखो एयर का है वन, एंड आप किसी भी ग्लास का देख लो, जैसे कि डेंस फ्लिंट ग्लास है वन पॉइंट सिक्स फाइव। भाई आप सभी को पता है वन पॉइंट जीरो जीरो थ्री में एंड वन पॉइंट सिक्स five में कौन सी वैल्यू ज़्यादा है, वन पॉइंट सिक्स फाइव वाली। तो यानी कि जो वन पॉइंट सिक्स फाइव वाला है वो है denser medium and rarer medium क्या है, एयर है। तो जब रेयर से डेंसर मीडियम की तरफ लाइट मूव कर रही है तो away towards the normal move कर रही है। देखो ये है, ठीक है, लाइट ऐसी जानी चाहिए थी, सही बात है। अब एक्चुअली में हो क्या रहा है कि लाइट बेंड कर रही है तो टूवर्ड्स the normal move कर रही है, ठीक है, समझ रहे हो। एंड अब आप देख रहे हो यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे के, अगले केस में क्या है, यहाँ पे हो क्या रहा है, ये जो मीडियम है यहाँ से लाइट पास थ्रू कर रही है, तो ये केस देखो यहाँ पे लाइट के लिए पहला मीडियम क्या हो गया, यहाँ पे हो गया डेंसर मीडियम हो गया, एंड दूसरा मीडियम क्या हो गया, रेयरर हो गया। तो आप खुद देख सकते हो कि डेंसर मीडियम से जब रेयरर मीडियम की तरफ जाएगी तो अवे फ्रॉम the normal जाएगी, क्या जाएगी, अवे फ्रॉम the normal. ठीक है बच्चों, पक्का, बहुत अच्छे। और बच्चों पता है जब लाइट बाहर निकलती है तो इसे हम एक और नाम से जानते हैं, जिस एंगल पे निकलती है उसे एंगल ऑफ refraction भी बोला जाता है और एंगल ऑफ इमरजेंस भी बोला जाता है। इमरजेंस का मतलब जब लाइट इमर्ज होती है, निकलती है, ठीक है। ओरिजिनली हो क्या रहा था, लाइट ऐसे आ रही है, अगर मीडियम सेम होता मान लो तो लाइट तो ऐसे बिल्कुल स्ट्रेट पाथ में चले जाती, सही बात है। लेकिन क्योंकि मीडियम दूसरा है तो लाइट ऐसे आई, फिर हुई बेंड, है ना, हुई बेंड हुई, फिर क्या हुआ, फिर ये हुआ कि भाई लाइट फिर इसी पाथ में चलने लगी, फिर देखा कि ये तो डेंसर टू रेयरर मीडियम हो रही है तो लाइट फिर और बेंड हुई, ठीक है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे एक्चुअली में लाइट ऐसे जानी चाहिए थी लेकिन गई ऐसे, तो ये जो डिस्टेंस है, ये जो डिस्टेंस होती है ये अपेरेंट डेप्थ होती है या अपेरेंट डिस्टेंस होती है, ठीक है, पक्का एग्जाम में आएगा तो कर लोगे, बहुत अच्छे। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स क्या होता है, the extent of change, अब कितना चेंज हो रहा है एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाने में कितना चेंज आ रहा है वो हम बताते हैं रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की मदद से। जब भी किसी भी उसको आपको रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में लिखना है तो कैसे लिखोगे, देखो ये तो आपको पूरा एक सिस्टम दिया जाएगा मीडियम वन मीडियम टू के साथ, तो आपको बताना है कि आप रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिख रहे हो मीडियम वन का, तो जिसका भी मीडियम वन, देखो मीडियम वन है यानी कि फर्स्ट प्रायोरिटी है, मेरे को मीडियम वन का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स लिखना है तो एन एन होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, पहले N medium two and one. सबसे पहले अगर आप बाहर से देखोगे काउंट करोगे तो ऐसे वन टू एन ऐसे काउंट करोगे इस डायरेक्शन में, तो मीडियम वन को पहले, फिर टू, फिर ये हमारा, क्लियर है। एंड इसका फॉर्मूला सिंपल सा ही है, speed of light in medium one upon में speed of light in medium two, ठीक है। फॉर्मूला तो सिंपल सा है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स निकालने का। वहीं अगर मुझे मीडियम टू का लिखना है तो मैं कैसे लिखूंगा, एन वन टू, टू क्यों, क्योंकि बाहर से देखने पर टू पहले आ रहा है, ऐसे समझो, ठीक है। ये है। अगर मान लो लाइट वैक्यूम से होकर मीडियम में जाती है किसी, ठीक है, तो क्या हो गया, जो फॉर्मूला होगा रिफ्रैक्टिव इंडेक्स का वो ये है, speed of light in air upon speed of light in vacuum. Clear बात है। बाकी ये सब टेबल मन करे तो देख लेना, अदरवाइज कोई खास जरूरत नहीं है क्योंकि सबका पूछा नहीं जाता है, ठीक है। एयर का मुश्किल ही पूछेगा कोई, बाकी इतना one point zero zero three होता है, डेंस फ्लिंट ग्लास का वन पॉइंट सिक्स फाइव होता है रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। ये मैंने आपको बताया optically dense and optically rarer medium. ये जो कंसेप्ट है ये थोड़ा एडवांस कंसेप्ट है एंड काफी इजी टू अंडरस्टैंड है बच्चों। एक्चुअली में क्या है कि ना जो लाइट आ रही है हम उसे एक्चुअल में ऑप्टिकल डेंसिटी में मेजर करते हैं, ठीक है। एक्चुअल एक्चुअल और जो लाइट आ रही है उसको हम ऑप्टिकल डेंसिटी में मेजर करते हैं। तो ऑप्टिकल डेंसिटी के हिसाब से या तो ऑब्जेक्ट ऑप्टिकली रेयरर मीडियम बनेगा या ऑप्टिकली डेंसर मीडियम बनेगा, एंड ये रिलेटिव होते हैं। क्लियर बात है, ये होते हैं रिलेटिव। अगर एक रेयरर है तो दूसरा डेंसर होगा, ठीक है, एक डेंसर है तो दूसरा रेयरर होगा, कम ज़्यादा वैल्यू होगी, एंड इक्वल वैल्यू होगी तो दोनों इक्वल होंगे। अब हम बात कर लेते हैं स्फेरिकल लेंस की। तो लेंस कुछ नहीं होते बच्चों, लेंस बेसिकली जो मिरर है उसको आपने जोड़ दिया, एक ऐसा एक ऐसा, तो ये आपको लेंस मिल गया। ये कौन सा लेंस है भाई? पहला लेंस है आपका कन्वर्जिंग लेंस, यहाँ पे लाइट कन्वर्ज हो रही है। बस लेंस में क्या है, जितनी भी चीज़ आपने मिरर में पढ़ी वो उल्टी हो रही है, ठीक है। ये कॉन्वेक्स लेंस होता है जो कन्वर्ज करता है, एंड जो लाइट को डाइवर्स करता है वो होता है कॉन्केव लेंस, ठीक है। जब ऐसे मिला देते हैं तो ये होता है। एंड क्योंकि लेंस क्या है बेसिकली, जो मिरर, दो मिरर को जब जोड़ दे तो लेंस बनता है बेसिकली। तो लेंस के आपको दो फोकस दिखेंगे, दो सेंटर दिखेंगे। अब हम लेंस में ना क्या करते हैं, फोकस को ना या रेडियस ऑफ कर्वेचर वगैरह ऐसे नहीं दिखाते, आर की फॉर्म में नहीं दिखाते, हम टू एफ करके लिखते हैं। क्या लिखते हैं? Two F. यहाँ पे हमेशा लेफ्ट साइड को प्रायोरिटी देते हैं, तो यहाँ पे एफ वन होता है एंड टू एफ वन होता है। राइट साइड में टू एफ टू होगा एंड टू एफ जो एफ वन होगा, सॉरी एफ टू होगा। क्लियर बात है। बाकी इमेज फॉर्मेशन सेम चीज़ है, कोई खास फर्क नहीं पड़ रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो पहले केस में ये है कन्वर्जिंग मिरर है, यानी कि कॉन्वेक्स, सॉरी कन्वर्जिंग लेंस है, यानी कि कॉन्वेक्स लेंस है। तो लाइट आ रही है इन्फिनिटी से आ रही है, कन्वर्ज कर रही है फोकस पे। रूल बिल्कुल सेम है, कुछ चेंज नहीं हुआ है यहाँ पे। बस यहाँ पे क्या है, लाइट पास थ्रू कर रही है, लाइट क्या पास थ्रू कर रही है भाई, यहाँ से आई, अब एक्चुअली में टकरा के वापस जानी थी, लेकिन यहाँ पे पास थ्रू कर जाएगी, बस आई पास थ्रू कर गई। बाकी आपको फोकस से गुजारना है, पोल से गुजारना है या टू एफ से गुजारना है, वो बिल्कुल सेम है पहले की जैसा। तो ये है आपका सारा क्या है, ये जो आप देख रहे हो ये हो गया आपका कॉन्वेक्स लेंस एंड नीचे आ गया आपका कॉन्केव लेंस। कॉन्केव लेंस में भी देखो दो ही आपको केस पढ़ने जो कि आपने मिरर में पढ़े हुए हैं, तो नथिंग न्यू, जो आपने मिरर में पढ़ा है सेम चीज लेंस में है। फिर भी कोई डाउट होता है तो आप सभी को पूछ लेना है, मना तो आपको कभी किया नहीं है, ठीक है बच्चों। Sign convention for spherical lens same है, नथिंग चेंज। बस यहाँ पे इनका जो मिरर सॉरी लेंस फॉर्मूला है वो चेंज हो रहा है, one by V minus one by U हो रहा है। मिरर के केस में प्लस आ जा रहा था और कुछ नहीं है। साइन कन्वेंशन आपको आनी चाहिए, वी एफ प्लस में लेना है माइनस में लेना है कैसे, वो सभी आपको पता है। फिर भी अगर डिटेल में पढ़ना हो इसके बारे में तो जाके जो डिटेल वाले लेक्चर है वो जाके देख लेना, उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में पार्ट वाइज समझाया हुआ है, तो स्पेसिफिक पार्ट कोई पढ़ना हो जाके वो देख लेना। पावर ऑफ लेंस की बात कर लेते हैं बच्चों। क्या होता है कि जो ऑप्टोमेट्री करते हैं, ठीक है, ऑप्थेल्मिस्ट होते हैं जो ऑप्थेल्मोलॉजी वगैरह जो पढ़ते हैं, यानी अरे जो बेसिकली आंख वगैरह ट्रीट करते हैं, वो लेंस वगैरह लगाने के लिए देखते हैं कि पावर के हिसाब से चेक करते हैं। वो ये नहीं देखते कि फोकस पे बन रही है, ये बन रही है, वो बन रही है, वो पावर के हिसाब से देखते हैं कितनी पावर का है। तो पावर ऑफ लेंस क्या है, जो उसका फोकल लेंथ होता है उसका उल्टा होता है, यानी कि focal length one by F equal to P होगा। पी को हम डी में दिखाते हैं, यूनिट होती है डी, डी को हम बोलते हैं डायोप्टर। क्या बोलते हैं? डायोप्टर, ठीक है। वही लेंस की एबिलिटी डिपेंड करेगी, कन्वर्ज करेगी या डाइवर्ज करेगी उसके फोकल लेंथ के ऊपर, ठीक है, ये चीज़ बता रखी है।
एग्जाम में जैसे वन डी कितना होता है, वन डी इक्वल टू होता है वन एम एम मीटर का उल्टा, ठीक है। कॉन्केव लेंस के लिए नेगेटिव होगा एंड कॉन्वेक्स लेंस के लिए पॉजिटिव होगी पावर। बाकी ये अगर कई सारे ज़्यादा पावर आपको दी हुई है तो सबको जोड़ के लिख दो, आपकी ये कलेक्टिव पावर आ जाएगी। प्लस माइनस में ये सारी चीज़ें बता रखी है, ठीक है बच्चों। तो बस आज के लेक्चर में इतना ही, होपफुली आपको समझ में आया हो एंड इन्फॉर्मेटिव लगा हो लेक्चर, तो लाइक कर दो, शेयर कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो, इतना तो करना बनता है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब के।